ये वीडियो किसी की आस्था और भावनाओं को ठेस पहुंचाने के लिए नहीं है, ये सच्चाई लाने के लिए इस वीडियो को बनाना पड़ा ताकि आप भी इन सब चीज़ों से बचें। तो चलिए आगे चलते हैं और वीडियो स्टार्ट करते हैं।
Hello guys, welcome back my YouTube channel. आप सभी का स्वागत है फिर से मेरे एक नए ब्लॉग वीडियो पर। फ्रेंड, आज मैं आपको लेकर आया हूं kishanpur. तो चलिए फ्रेंड, मैं kishanpur में पहुंच गया हूं और आपको चमत्कारी शिवलिंग का दर्शन कराता हूं। सो फ्रेंड, मैं यहां पर पहुंच गया हूं और जैसे कि पिछले टाइम में जो भीड़ लगता था यहां पर बहुत ही ज़्यादा भीड़ था और बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर श्रद्धालुओं की भीड़ लगती थी, बहुत ज़्यादा यहाँ पर लोग आते थे दर्शन करने के लिए। पर आज के डेट में अगर आप फ्रेंड देखेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं पूरा खाली हो चुका है, चारों तरफ खाली ही खाली। तो चलिए फ्रेंड, मैं हूँ और यहाँ पर जो दुकान लगा हुआ था वो खाली हो चुका है, उसको भी आपको इस वीडियो के माध्यम से नज़ारा दिखाते हैं क्या स्थिति है इस यहाँ का। तो चलिए फ्रेंड, उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हम बढ़ते हैं आगे की तरफ। आप हमारी वीडियो पर ऐसे ही बने रहिए।
यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड, भक्तों की भीड़ करीबन 500 से 600 मीटर दूर तक लगा रहता था और यहाँ पर टेंट पंडाल दुकान वगैरह सब लगता था। इतना ज़्यादा दुकान यहाँ पर लगता था और इतना ज़्यादा लोग यहाँ पर आते थे कि चलने के लिए भी बहुत ज़्यादा दिक्कत होता था। हमको गाड़ी यहीं पर छोड़ के जाना पड़ता था। हम तो करीबन 100 मीटर अंदर घुस भी गए हैं, इतना भी नहीं घुसने के लिए मिलता था। बाइक रखने के लिए जगह नहीं था, लोगों को चलने के लिए काफ़ी ज़्यादा दिक्कत का सामना करना पड़ता था उस चमत्कारी शिवलिंग का दर्शन करने के लिए। पर आज आप देखेंगे फ्रेंड, तो जितना दूर से मैं आया हूँ उतना दूर से ना जाने अभी मेरे को कितना भीड़ का सामना करना पड़ता और इतनी दूर मैं गाड़ी नहीं लेके जा पाता। अब देख सकते हैं कि ये रास्ता पूरा खाली हो चुका है। इस रास्ते में ना जाने कितने लोग दर्शन करने के लिए जाते थे। यही रास्ता नहीं है, ये मैं बाइक चला रहा हूँ, बगल के खेत से जाते थे, इस तरफ से जाते थे। देख सकते हैं अभी कोई भी आदमी आपको दर्शन करने के लिए नहीं मिलेगा, इतना ज़्यादा खाली हो चुका है ये जगह। देख सकते हैं ये जितना दुकान लगा करता था यहाँ पे सब टूटा फूटा और आज के डेट में एक परिंदा भी पर नहीं मार सकता यहाँ पर। देख सकते हैं इतना ज़्यादा बुरी हालत है। आप लोगों ने इतना प्यार दिया, इतना प्यार दिखाया, इतना दर्शन करने के लिए आया, इतना ज़्यादा नारियल चढ़ाए, इतना पैसा चढ़ाए, खेत वाले व्यक्ति को लाखपति बना दिया आप लोगों ने। और आज यहाँ पर आना जाना सब बंद हो चुका है। ये सब अंधविश्वास है। अगर ऐसा कुछ होता तो सारे लोग यहाँ पर जितने भी मरीज होते उन लोगों को लेके आते शिवलिंग के पास में दर्शन कराने के लिए, उनसे मन्नत मांगते, दुआ करते, ठीक हो जाते। परंतु ऐसी बात नहीं है। कोई यहाँ से ठीक अगर होकर जाता तो गारंटी है कि यहाँ पर कभी भी भक्तों की भीड़ कभी भी खाली नहीं होती। और अब देख सकते हैं फ्रेंड, पूरा खाली हो चुका है ये जगह।
उस चमत्कारी शिवलिंग को भी मैं आपको दिखाऊंगा। आगे की तरफ बढ़ते हैं, देख सकते हैं खाली जगह, इतना ज़्यादा दुकान लगा करता था यहाँ पर और आप लोग इतना ज़्यादा यहाँ पर दर्शन करने के लिए आते थे। हम भी देखने के लिए आए थे शिवलिंग को और यहाँ की मिट्टी को ले जाने के लिए आए थे कि चलो उससे कुछ होगा ऐसा करके। पर हम घर पे लेके गए मिट्टी को, उसका उपयोग भी किए। जहाँ पर दर्द था पड़ोस के लोगों को दे दिया, जिनको जिनको तकलीफ़ था उनको, मगर वो भी बताए कि हमारा इनसे कुछ ठीक नहीं हुआ ऐसा करके। इतना ज़्यादा तकलीफ़ झेलनी पड़ी बहुत ज़्यादा लोगों को और अपना समय टाइम पूरा ख़राब हो गया उन लोगों का। इतना ज़्यादा वो लोग आए थे, बहुत दूर दूर से आए थे लोग, इतना ज़्यादा लोग यहाँ पर आते थे, पिकअप में आते थे, बड़े बड़े ट्रक में आते थे, बड़ी बड़ी गाड़ियाँ में आते थे, बड़े बड़े रईस लोग आते थे इस जगह पर दर्शन करने के लिए। आप देख सकते हैं फ्रेंड कितना ज़्यादा यहाँ पर लंबा कतार लगा करता था पहले। बहुत दूर से लोग दर्शन करने के लिए एक दिन दो दिन रात के खड़े रहते थे, सुबह से लेके शाम तक खड़े रहते थे दर्शन करने के लिए, एक मिट्टी ले जाने के लिए। मगर आज देख सकते हैं यहाँ पर कोई दर्शन करने के लिए नहीं आता, पूरा खाली हो चुका है। और नारियल का जो गट्ठा है एक जगह, आज भी वो नारियल भरा पड़ा है, उसकी सेलिंग यहाँ के खेत वाले लोग कर रहे हैं। तो देख सकते हैं फ्रेंड कितना फ़ायदा हो चुका है उनको। पता नहीं ये भ्रम से उसको लगाया गया था कि प्रकट हुआ था। लोगों को चूना लगाने के लिए सब काम करते हैं। आप इन सब चीज़ों पे मत पड़ना, नहीं तो आपका भी टाइम बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाएगा। तो देख सकते हैं फ्रेंड दो चार दुकान लगा हुआ है यहाँ पर, लगा है दुकान, परंतु ये भी यहाँ के नहीं है, बाहर के हैं। ये कुड़ू बुड़ू भाषा बोलते हैं, यानी कि हमारी भाषा नहीं बोलते हैं, सीजी की भाषा नहीं बोलते हैं, ये लोग अपनी भाषा बोलते हैं। ये उड़ीसा की तरफ के हैं लोग, क्योंकि उड़ीसा इस तरफ से हमारे तरफ से नज़दीक पड़ता है, इसलिए ये लोग उड़ीसा से आए हुए लोग हैं जो अपनी ओडिया भाषा में इसी बात करते हैं। इस तरफ देख सकते हैं महुआ का जो झाड़ है उस तरफ मैं आपको लेके चलूँगा और उस शिवलिंग का जो दर्शन है वो इस वीडियो के माध्यम से आपको मैं कराऊँगा। तो फ्रेंड आप भी सतर्क हो जाइए, ऐसी अंध और फंद विश्वासों पे आप ना पड़िए। आपका कीमती टाइम आपके लिए बहुत ही ज़्यादा है। देख सकते हैं इतना ज़्यादा चप्पल यहाँ पर पड़ा है, ये चप्पल इतना ज़्यादा भीड़ लगने की वजह से यहाँ पर पड़ा हुआ है, कोई इसको ले जाने वाला नहीं है। देख सकते हैं इस जगह पर कितना ज़्यादा लाइन लगा करता था, कितना ज़्यादा लोग यहाँ पर लाइन से खड़े रहते थे उस जगह पर जाने के लिए। चलिए मैं उस तरफ आपको लेके चला करता हूँ। यहाँ पर मारपीट होते थे, झगड़ा होते थे, एक दूसरे को घुसने के लिए इतना ज़्यादा तकलीफ़ का सामना करना पड़ता था लोगों को। दिन दिन रात तक यहाँ पर खड़े रहते थे और आज देख सकते हैं यहाँ पर कोई नहीं है दर्शन करने के लिए। देख सकते हैं इतना ज़्यादा नारियल यहाँ पर टंगा हुआ है, ये नारियल का बंडा पूरा यहीं पर पड़ा हुआ है। देख सकते हैं इतना, यानी कि यहाँ पर देखो ये देख सकते हैं दरवाज़ा भी लगा के रखे हुए ये लोग। यहाँ पर देख सकते हैं दरवाज़ा, अभी भी यहाँ पर भीड़ नहीं है फिर भी देख सकते हैं दरवाज़ा लगा दिए हैं। और यहाँ पर ये देख सकते हैं मंदिर का भी निर्माण किया जा रहा है। ये देख सकते हैं मंदिर का ईंटों से बना रहे हैं, ढाल दिए उसको महुआ के झाड़ पे। जो महुआ होता है ना, महुआ पेड़ जो गिरता है गर्मी के टाइम पे, उसका दारू बनाते हैं, उसी पेड़ के नीचे पे निकला है।
तो फ्रेंड देख सकते हैं यहाँ की सच्चाई आप क्या है, तो ऐसी बातों पे आप ना पड़े। देख सकते हैं। चलिए मैं उस शिवलिंग का दर्शन कराता हूँ। लोगों का जितना ज़्यादा भीड़ था यहाँ पर, और यहाँ पर एक वो लगा दिए हुए हैं दूध को डालने के लिए, चढ़ाने के लिए, शिव जी में चढ़ाने के लिए। ये देख सकते हैं दूध का ये बना हुआ है, टीपा का है। ये देख सकते हैं यहाँ से दूध डालने का, आज भी इसमें मक्खी झूम रही है। देख सकते हैं यहाँ से डालने का होता है। दूध बर्बाद कर रहे हैं लोग, इतना ज़्यादा पैसा और नारियल चढ़ा के बर्बाद कर रहे हैं। किसको भगवान खाएगा नारियल? नहीं खाएगा। पैसा खाएगा? नहीं खाएगा। भगवान इन सब चीज़ का थोड़ी ना भूखा है, वो प्रेम और भाव का भूखा रहता है फ्रेंड। ये एक इंसान पर लागू नहीं होता है, सभी लोगों पर लागू होता है जो अंधविश्वास के पीछे भागते हैं और ऐसे उलझनों में फंस जाते हैं। अगर इन सब चीज़ों से अगर ठीक होता तो डॉक्टर, मेडिकल्स, ये सब चीज़ों की ज़रूरत नहीं पड़ती। होता है भगवान, पर अपने मन में होता है भगवान। इंसान ही तो भगवान है, जो अच्छा कर्म करता है वही भगवान होता है। भगवान होते नहीं हैं, इंसान ही भगवान है, जो अच्छा कर्म करता है वही भगवान होता है। आप इन सब चीज़ों पर मत पड़िएगा। देख सकते हैं आज भी यहाँ पर देख सकते हैं दूध बिखरा पड़ा हुआ है, कितना ज़्यादा दूध को बर्बाद किए। किसी गरीब व्यक्ति को दे दिए होते तो उसकी पेट भर जाती, भूख शांत हो जाती। इतना ज़्यादा नारियल चढ़ाया हो तो किसी गरीब को दिए होते उसको फ़ायदा होता। कहीं पर देख सकते हैं आप फुटपाथ पे, मैं अभी तक गया हूँ मेले में घूमने के लिए कहीं भी, मगर कितना भिखारी लोग रहते हैं जिनके बहू बेटे लोग अपनी माँ को निकाल दे रहते हैं घर से बाहर, वो लोग भीख मांगते नज़र आते हैं। मगर मैं अभी तक मेला में गया हूँ, ना जाने कितनी बार गया हूँ घूमने के लिए, और ऐसी लोगों को मैंने बहुत देखा है। मगर हज़ारों में से कोई एक दो दे देते हो तो बहुत। गरीबों की भावनाओं को समझने की कोशिश करें, ऐसे भगवान तो आपको बहुत मिल जाएंगे। तो चलिए फ्रेंड, आज के लिए बस इतना ही। मैं आपको मिलूंगा एक नए वीडियो के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।